नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
डेब्यू फिल्म की शूटिंग के वक्त एक्ट्रेस तनीषा मुखर्जी का भयानक एक्सीडेंट हो गया था और वो कोमा में चली गई थी। उनकी हालत देख मां तनुजा को लगा कि वो मर चुकी है। इस बात का खुलासा तनुजा ने हालिया इंटरव्यू में दिया। तनीषा ने बताया, पहली फिल्म की शूटिंग के वक्त मेरा एक्सीडेंट हो गया था। वो बहुत भयानक एक्सीडेंट था। मुझे चोट लगी थी और मैं कुछ समय के लिए बेहोश हो गई थी। उन्होंने आगे कहा, मुझे उन तीन चार दिनों की कोई याद नहीं है। आज भी मैं पीछे जाकर याद करने की कोशिश करती हूँ, लेकिन याद नहीं आता। वही मेरी हालत देख मेरी माँ को लगा कि मैं मर गई हूँ। वो बहुत डरी हुई थी। इस एक्सीडेंट के बाद डॉक्टरों ने तनीषा से कहा था कि वो अब और काम नहीं कर सकती, मगर फिल्म के डायरेक्टर की जिद थी कि तनीषा उनकी फिल्म पूरी करे। डायरेक्टर का कहना था कि अगर तनीषा शूटिंग पूरी नहीं करेगी तो उन्हें मजबूरीवश फिल्म को बंद करना पड़ेगा। तनीषा ने भी अपना वादा पूरा किया। सिर की सूजन कम होने पे उन्होंने एक साल लगा, लेकिन उन्होंने फिल्म पूरी की। तनीषा ने अपना वादा पूरा किया। सिर की सूजन कम होने में उन्हें एक साल लगा, लेकिन उन्होंने फिल्म पूरी की।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।